नमस्कार दोस्तों, मैं MithunSingh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए, एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल की जो हम लोग पढ़ाई कर रहे थे उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज बात करेंगे टॉप टेन idiom की। जी हाँ, टॉप टेन idiom की, जो कि आपका सेक्शन ए या फिर पार्ट ए जिसे आप समझो, वहाँ पे आपको इंग्लिश के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, उसमें idiom और phrases ज़रूर पूछे जाएंगे। तो मैं आपको बता दूं, आप टीजीटी मैथ, इंग्लिश व्हाटएवर किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो या फिर पीजीटी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो या फिर प्रिंसिपल या वाइस प्रिंसिपल के लिए कर रहे हो, आपके लिए ये बुक, ये जो idiom और phrases है, इसकी क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए सबसे पहले बात करेंगे बुक्स के ऊपर कि कैसे कैसे idiom पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन ऑफ the day ही पूछ लेता हूं, आपको बस इसका आंसर कमेंट सेक्शन में नीचे ज़रूर करना है, आपको बस इतना बताना है। देखो यहाँ पे मैं पूछूंगा एक idiom, उसका आंसर आप लोग नीचे कमेंट करके, सारे लोग इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग नीचे कमेंट करके बताएं। आपको बस इतना बताना है, रैट रेस का क्या मतलब होता है, रैट रेस का क्या मतलब होता है, कमेंट करके आप लोग सारे लोग इसका जवाब दें। अब देखिए क्वेश्चन आता है कि बुक के ऊपर में जो idiom पूछे जाते हैं उसी को मैंने आज कवर करने की कोशिश करी है। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन है डोंट जज अ बुक बाय इट्स कवर, यानी कि आप ना सिर्फ रैपर देखकर नहीं बता सकते हो कि इसके अंदर कौन सा गिफ्ट होगा। यानी कि सिर्फ बाहर से अगर कोई आदमी सुंदर हो, ज़रूरी नहीं कि उसका नेचर भी सुंदर हो। तो उसी तरह से आप सिर्फ कवर को देखकर नहीं बता सकते हो कि इस बुक के अंदर जो बातें लिखी गई है वो अच्छी है कि ख़राब है या क्या है। तो इसका मतलब आपको पूरी बुक पढ़नी पड़ेगी। यानी कि आप बोल सकते हो डोंट जज अ बुक बाय इट्स कवर। तो यानी कि कोई भी ओपिनियन सिर्फ आप जो है किसी के देखने सुनने के आधार पे ही नहीं बता बना सकते हो। क्लियर हो गई बातें। बढ़ते हैं अगले idiom की ओर। यहाँ से देख सकते हो कुक the book. जी हाँ, idiom है कुक the book, यानी कि देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे किताबों का खाना बनाया जा रहा है, पकाया जा रहा है इसे। तो देखिए कुक the book का मतलब होता है कोई चीज़ आपने गड़बड़ी करी है, डिसऑनेस्टी करी है, बैंक में करप्शन हो जाता है, है ना, लोन का फ्रॉड हो जाता है, या फिर गवर्नमेंट कुछ पूल वगैरह का फ्रॉड करती है तो वो क्या करती है, कागज़ को जला देती है। तो क्या होगा, उससे पता ही नहीं चल पाएगा। तो यहाँ पे देखो क्या है, कुक the book मतलब क्या करो, खाना बुक को पका दो। तो इससे क्या होगा कि आप जो है कोई चीज़ डिसऑनेस्टी के साथ करते हो, आप कोई चीज़ को चेंज कर देते हो और उससे मनी लेते हो, तो उसे बोलते हैं कुक the book. यानी ये क्या है, एक नेगेटिव idiom है। अगर कोई बोलेगा कुक the book मतलब किसी डिसऑनेस्टी से पैसे को कमाया गया कोई फ्रॉड करके। बढ़ते हैं अगले idiom की ओर, take a leaf out of someone's book. देखो किताबों के अंदर में जो देखना आप एक बुक मार्क लगाते हो, तो यहाँ पे अगर लीफ आउट होगा उसका क्या मतलब होगा। देखो यहाँ पे To behave और do something in the way that someone else would. समझ पा रहे हो? अब देखो इसका एक एग्जांपल देता हूं, सारी चीजें आप समझ पाओगे। देखो, we plan to take a leaf out of our competitors book and advertise our product on the internet, यानी कि किसी को बिल्कुल कॉपी कर लेना। समझ पा रहे हो? किसी को हूबहू देख कर देखना, बच्चे क्या करते हैं, टीवी पे प्रोग्राम वगैरह आता है तो डांस करने की कोशिश करते हैं, है ना। और या फिर आप देखना पापा अगर ऑफिस जाते हैं तो बच्चे देखना वो घर घर खेलते हैं क्या, तो देखना वो फादर या मदर का कैरेक्टर को प्ले करते हैं अपने घरों में, तो वो होता है कॉपी करना बड़े को देखकर। तो यहाँ पे अगर कोई take a leaf out of someone's book मतलब ये हो गया कि आप किसी की क्या कर रहे हो, कॉपी करने की कोशिश कर रहे हो, नकल करने की कोशिश कर रहे हो। सारे चीज़ों को आप पेन पेपर पे नोट डाउन जरूर कर लें, तभी आपके फ्यूचर में ये काम आएगा। बढ़ते हैं अगले idiom की ओर, to do something by the book. देखो बाय द बुक का मतलब क्या होता है, ये है आपका idiom by the book. By the book का मतलब होता है बिल्कुल रूल के अकॉर्डिंग चलना, बिल्कुल जैसा रूल आपको बताता है वैसा ही काम करना। देखना आपके आसपास में गवर्नमेंट ऑफिसेस होंगी जहाँ पे काम होता है, तो देखना एक ना एक व्यक्ति होगा जो आपके काम में हमेशा अड़ंगा डलाता हो, लेकिन वो पैसे भी नहीं खाता हो, तो उसे बोलते हैं क्या कि ये आदमी बड़ा टेढ़ा है, बिल्कुल ये जो है काम करता है बाय द बुक, यानी कि बिल्कुल रूल के अकॉर्डिंग ये चलता है। तो ये क्या हो गया idiom का मतलब, to do something by the book का मतलब हो गया कि आप रूल के अकॉर्डिंग चलते हो एकदम एग्जैक्टली, ना आगे ना पीछे। बढ़ेंगे अगले idiom की ओर, उससे पहले आप लोगों के लिए छोटी सी इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचानी है। देखो जिन्हें भी नोट्स चाहिए होगा C D P, computer, G K G S part A के लिए और प्रिंसिपल के लिए भी, फाइनेंस और एडमिनिस्ट्रेशन के लिए आपको अगर स्टडी मटेरियल चाहिए होगा तो आप कांटेक्ट कर सकते हो your MithunSingh at the rate Gmail dot com पे मुझे मेल कर लो। अगर इंस्टा पे हो तो then do follow me at the rate I MithunSingh, वहाँ पे सर्च करके मुझे फॉलो करके मैसेज कर सकते हो। अब देखो जिनको प्रीवियस ईयर चाहिए होगा EMRS का या नोट्स चाहिए होगा वो मोबाइल नंबर जरूर ड्रॉप करें। कहाँ पे? ईमेल एड्रेस पे। समझ पा रहे हो? ईमेल में अपना मेल में जो आप चाहते हो वो तो लिखना ही आपको, साथ में अपना मोबाइल नंबर भी लिख देना है ताकि आपसे कांटेक्ट मैं कर पाऊँ। और इंस्टा पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो at the rate I MithunSingh पे। एक और बात मैं बता दूं, EMRS के कोई भी एग्जामिनेशन कंडक्ट नहीं कराई गई है। आपको मैं डी ट्रिपल एस बी लिख देता हूँ, डी ट्रिपल एस बी के आपको मिलेंगे पेपर, के बी एस के पेपर मिलेंगे और एन बी एस के पेपर आपको मैं प्रोवाइड करा दूंगा। बस एक रुपये में एक पेपर आपको मिलेगा, यानी कि अगर आपने मुझे पचास रुपये पे किए तो आपको मैं पचास पेपर प्रोवाइड करा दूंगा। इवन मोर देन दैट, एक रुपये से भी कम प्राइस में आपको मैं साठ से सत्तर पेपर कोशिश करूंगा कि प्रोवाइड करा दूं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे।
अगला idiom जो है to be an open book. बिल्कुल ओपन बुक का क्या मतलब होता है, ये idiom है। तो देखिए ओपन बुक का मतलब होता है जो आदमी के पास कोई सीक्रेट नहीं हो छुपाने के लिए। जैसे कि लीडर, भले वो बहुत कुछ छुपा लेते हो बट उनके लाइफ के बारे में, उनकी वाइफ, उनके घरों में कितना पैसा है, किन किन जगहों पे मकान है, तो वो क्या है, एक ओपन फिगर है, ओपन बुक है, उनके बारे में आपको सब कुछ पता है। यही आपके पड़ोसी के घर में कितने जेवर पड़े हैं आपको नहीं पता होगा। तो you can't say your neighbour is a open book. आप बोल सकते हो एनी लीडर, कोई भी एक्स वाई जेड लीडर बोल सकते हो कि वो क्या है, ओपन बुक है, जो कि कोई सीक्रेट नहीं रखता हो, यानी कि उसकी सारी बातें क्या हो, बिल्कुल साफ हो, पब्लिक डोमेन में सारी बातें रखी गई हो, तो आप बोल सकते हो कि I am an open book. तो देखो ये तो कहना बड़ा इजी है बट बहुत मुश्किल है, है ना। और इसका मीनिंग अगर आप लिटरली निकालना चाहोगे कि किसी को आप आसानी से समझ सकते हो, उसे बिना कोई ज़्यादा दाव पेच लगाए आप उसके नेचर के बारे में समझ सकते हो, उसे बोलते हैं to be an open book, खुली किताब, यानी कि जिसे हर कोई पढ़ सकता है, to read by any one. बढ़ेंगे अगले idiom की ओर। अगला idiom दोस्तों है इन समवन्स गुड बुक्स, यानी कि देखो अब मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। आप लोग स्कूलों में पढ़ाई करते होगे तो देखना जैसे ही मैम आती होगी या सर आते होंगे तो आप ना देखना मैम ने बोला कि चलो भाई ये वाइट बोर्ड को या ब्लैक बोर्ड को साफ कर दो, तो सारे बच्चे दौड़ करके डस्टर की ओर भागते थे, चलो मैं साफ कर दूंगा। तो आप क्या चाहते थे कि मैम या सर के गुड बुक में आ जाएं, यानी कि आपको मैम और सर क्या करें, थोड़ी सी एडवांटेज दें और आपको फेवर मिल जाए, कभी पिटाई से बच जाओ आप, है ना। तो घरों में भी ऐसे करते हैं, जैसे पापा आए तो बिल्कुल जाके चिपट गया बच्चा कोई कि टॉफ़ी मिलेगा, या फिर गुड बुक में आने के लिए पापा आपने खाना खाया, ये सब करते हैं गुड बुक में आने के लिए। अब चलते हैं मीनिंग के लिए। If you are in a someone's good books they are pleased with you, यानी कि आपसे वो क्या है, खुश है। मैंने आपको अभी एग्जाम्पल देके सारा कुछ समझा दिया। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देख लो example, I am in my mother's good books as I took her out for a surprise dinner last night. मतलब मैं अपने माँ के गुड बुक में हूँ और मैंने उन्हें रात को एक सरप्राइज डिनर क्या किया, ऑर्गेनाइज किया उनके लिए, उनके डिनर पे लेके गया मैं। आगे बढ़ेंगे अगले idiom की ओर, to read someone like a book, यानी किसी को बिल्कुल बुक की तरह पढ़ना, यानी कि कंप्लीटली उसको क्या करना, उसके फीलिंग को, उसके अंदर का जो थिंकिंग है, सारे प्रोसेस को आप समझ लेते हो, तो आप बोल सकते हो to read someone like a book. देखना जो लीडर होते हैं या फिर कोई हीरो होता है तो उस, या हीरोइन हो तो देखना उसके बगल में ना एक पीए होता है, पीए यानी कि पर्सनल असिस्टेंट, तो वो चौबीसों घंटा उनके साथ रहता है, उनको कहाँ जाना है, क्या करना होता है, उनके डायरी या लैपटॉप में सब कुछ नोटेड होता है। तो वो पता कर लेते हैं एक्टर और एक्ट्रेसेस को कि ये काम, ये प्रोजेक्ट ये करेगा या नहीं करेगा। मतलब आप किसी को क्या करते हो, रीड कर देते हो बुक की तरह। चलिए बढ़ते हैं अगले idiom की ओर। अ क्लोज्ड बुक, यानी कि बिल्कुल सब कुछ खत्म हो चुका है, सब कुछ एंड हो चुका है। लाइक मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, यहाँ पे जो है रमेश एक स्कूल में पढ़ता था, तो उसके पिताजी का क्या हुआ, हो गया कहीं पे ट्रांसफ़र, तो वो अब उस स्कूल के साथ उसका क्या हुआ, क्लोज्ड बुक हो गया वो रिलेशन, यानी कि आप जो है कंप्लीटली एंड हो गया उस स्कूल के साथ, उसका रिलेशन खत्म हो गया। या फिर जो गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड के बीच ब्रेकअप होता है उससे भी आप समझ सकते हो, आप बोल सकते हो our relation is a closed book, यानी कि हमारा रिश्ता क्या हुआ, खत्म हो चुका है। बढ़ेंगे अगले idiom की ओर, ब्रिंग समवन टू बुक, यानी कि किसी को कस्टडी में लेना या पनिश करने के लिए किसी को हिरासत में लेना, ऐसा बोल सक-, बोल सकते हो आप। देखो यहाँ पे इसका एग्जाम्पल आपको दिखेगा या मीनिंग आप देख लो, to punish someone when they have done wrong, यानी कि कोई अगर कुछ करता हो तो आप बोल सकते हो ब्रिंग समवन टू बुक, यानी कि आप किसी को क्या करोगे, अब उसकी सजा मिलेगी। जैसे कि अफजल गुरु ने सांसद पे, सॉरी संसद में सांसदों पे हमला किया था संसद भवन में, तो उसे क्या किया गया, पनिश किया गया और उसे फांसी पे लटकाया गया। आगे बढ़ेंगे, the oldest trick in the book, यानी कि बिल्कुल ही पुराना तिगड़मबाजी है ना, एक डिसऑनेस्ट तिगड़म मतलब कि आप कुछ उल्टा पुल्टा थोड़ा सा रूल के साथ खेल करके करते हो। तो देखो इसका मतलब क्या होता है पहले वो जान लो। A dishonest method of doing something that you know about because it has been used many times before, यानी कि कोई एक तिगड़मबाजी है जो सारे लोग कर रहे हैं, है ना, जिसे इंडिया में जुगाड़ बोलते हैं। कुछ पैसे देकर, रिश्वत देकर आप अपना काम करा लेते हो, डॉक्यूमेंट नहीं भी है तो भी, तो उसे क्या बोलेंगे, the oldest trick in the book, यानी कि सारे लोगों को पता है कि ऐसे काम होता है, बस आपको क्या करना होगा, थोड़ा सा करप्शन करना होगा। A dishonest action that has been used many times before, यानी कि कोई काम पहले हो चुका है। अब देखिए ये तो आज का क्लास थी, आपको देखो नोट्स लेना हो या फिर कोई भी प्रीवियस ईयर पेपर चाहिए होंगे तो आप मुझे मेल कर लो your MithunSingh at the rate Gmail dot com पे। मोबाइल नंबर अपना ड्रॉप जरूर कर दें, लिख दें ताकि आपसे कांटेक्ट करके आपसे बात की जा सकती हो। तो चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। आपको इस वीडियो को लाइक कर देना है, अपने दोस्तों तक जो EMRS की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन तक इस वीडियो को जरूर शेयर करें, किसी स्टडी व्हाट्सएप ग्रुप या फिर किसी भी टेलीग्राम ग्रुप पे आप इसको शेयर कर सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर नहीं हो तो बेल आइकन जरूर दबा दें और कमेंट करके आप लोगों को जो मैंने पहला क्वेश्चन पूछा था उसका राइट आंसर जरूर लिखें। रैट रेस का क्या मतलब होता है, नहीं पता हो तो गूगल कर लो, लेकिन आंसर आप जरूर दो। Thank you so much for watching and supporting us. You guys are amazing. Keep reading, keep learning, keep growing.